Hi friends, मैं poonam swagat karti hoon aapke apne channel youtuber dost poonam में। दोस्तों, आज के थंबनेल से आप सबको पता चल ही गया होगा कि आज का जो वीडियो है वो किस टॉपिक पे होने वाला है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको साफ ना बोल पाना, हकलाना, तुतलाना, बोलने में बीच बीच में अटक जाना या कोई शब्द बहुत देर तक आ आ करते रहना फिर बाद में बोल पाना, मतलब ये सारी समस्या है ना, अगर बड़ों को है या बच्चों को है, तो आज मैं एक ऐसा डीआईवाई लेके आई हूँ। इस डीआईवाई को अगर आप दो महीने तक रेगुलर यूज़ करते हैं, दिन में दो बार यूज़ करते हैं, तो आप यकीन, मतलब आपको मैं खुद से यकीन जो है वो दिला सकती हूँ कि आप इसको यूज़ करने के बाद आप जो फ़ायदे हैं, जो बेनिफिट्स हैं, जो उसके लाभ हैं, वो कमेंट बॉक्स में खुद से लिखने आएंगे। तो ज़रूर कीजिए इस डीआईवाई का यूज़ अगर आपके साथ ये समस्या है तो। कई बार क्या होता है, बहुत सारे लोग, अ, काफ़ी कोशिश करते हैं कि तुतलाएँ नहीं, हकलाएँ नहीं, धीरे धीरे सारा जो भी, अ, एक मान लीजिए एक शब्द है कोई, उसको धीरे धीरे पूरा करेंगे ताकि उनके मुंह से जो है वो हकलाना या तुतलाना, अ, जो भी है वो ना निकले। तो कई बार कोशिश करने के बावजूद भी आपके बच्चों को हकलाना तुतलाना जैसी समस्या जो है वो हो रही है, तो आज का जो डीआईवाई है वो आप उनको ज़रूर दीजिए। बहुत ही आसान, अ, डीआईवाई है। आप इस डीआईवाई को घर में बहुत ईजिली तरीके से बना के और आप इसको दिन में दो बार दे सकते हैं। अच्छा, बहुत सारे लोगों के ये भी, अ, जो कमेंट है वो आएंगे कि इसको खाने से पहले देना कि खाने के बाद, तो आप इसको खाना खाने के बाद दे दीजिए। और, अ, मतलब, अ, पानी जो है वो बस पाँच से दस मिनट के बीच में दीजिए अगर हो सके तो, क्योंकि जो पेस्ट आप बच्चे को चटाएंगे या स्वयं आप इस पेस्ट को खाएंगे तो उसका जो असर है वो थोड़ी देर तक होना चाहिए, इसलिए पानी जो है पाँच से दस मिनट बाद ही पिलाएं अगर हो जाता है तो, नहीं तो पाँच मिनट तो कम से कम इस पेस्ट को मुंह में रहने दें, उसके बाद ही पानी पिलाएं। इस तरीके से आपको ये जो डीआईवाई है ये यूज़ करना है। आपको लेना क्या-क्या है चलिए बता देती हूँ। दो चीज़ें लेना है आपको। पहली चीज़ जो है वो है काली मिर्च और दूसरी जो चीज़ है वो है दालचीनी। दालचीनी का पाउडर बहुत ही ईजिली तरीके से मार्केट में मिल जाता है, अगर नहीं मिलता तो जो लकड़ी आती है उसको पीस लीजिए आप मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल के, उसका फाइन पाउडर जो है वो बना लीजिए, उसको छान लीजिए। काली मिर्च बहुत ही आसानी से मिल जाती है आपको, काली मिर्च का पाउडर जो है वो बना लीजिए, ईजिली मिल जाता है। अभी आप बाज़ार में लेने जाएंगे तो दोनों का पाउडर बहुत ही आसानी से मिल जाता है। कितना कितना लेना है, काली मिर्च का जो पाउडर है वो आपको पचास ग्राम लेना है, दालचीनी का जो पाउडर है वो आपको पच्चीस ग्राम लेना है। दोनों पाउडर को अच्छे से, अ, ले लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है अदरक। अदरक लेना है एक छोटा टुकड़ा और अदरक को पीस के उसका जो, अ, रस है वो निकाल लेना है, मतलब जिंजर का जो जूस है, जिंजर का जो रस है वो निकाल लेना है। अदरक का एक चम्मच जितना जो रस है वो निकाल लीजिए।
उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपने काली मिर्च और दालचीनी का जो पाउडर लिया है उसको आपको कितना लेना है, स्पून जो होते हैं जो हम खाने वाले चम्मच यूज़ करते हैं उससे आधा चम्मच, अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो आधा चम्मच, अगर बड़े ले रहे हैं तो एक से डेढ़ चम्मच भी इसको ले सकते हैं। और वो जो आपने अदरक का रस निकाला है एक चम्मच, उसी में मिक्स करना है। और क्योंकि इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा सा बदल जाएगा, इसलिए आपको इसमें थोड़ी सी शहद जो है वो मिला देनी है। मिलाने के बाद जो आपके बच्चे हैं उसकी जीभ में ये सारा जो पेस्ट है वो लगा देना है और उनसे बोलें कि धीरे धीरे इसको चूसें। इसको चूसना है धीरे धीरे, कम से कम पाँच मिनट तक। अब ये जो पेस्ट है अगर धीरे धीरे चूसेंगे तो अंदर जाएगा, तो उतना ही बेनिफिट्स जो है वो देखने को मिलेंगे। आप क्या करना है, जब ये जो रस है वो पूरी तरीके से चला जाए तब आप उनको पानी पिलाइए। हो सके तो पानी जो है अवॉइड कीजिए थोड़ी देर के लिए। इसके बाद आपको क्या करना है, जब आप इस पेस्ट को रेगुलर एक से दो महीने तक यूज़ करेंगे तो आपको फ़ायदे जो हैं वो खुद से देखने को मिलेंगे। अच्छा, हो सके तो सौंफ वाला पानी पीजिए। सौंफ वाला पानी मतलब सौंफ को और पानी को मतलब उबाल लीजिए और ठंडा करके वही पानी यूज़ कीजिए। कम से कम दिन में एक एक बार तो यूज़ कर ही सकते हैं। अच्छा, ये जो डीआईवाई है ये आप दिन में दो बार ले सकते हैं, सुबह और शाम। सौंफ वाला पानी हो सके तो आप दिन में एक बार तो कम से कम लीजिए, नहीं हो पा रहा है तो आप नॉर्मल पानी जो है वो लीजिए, बहुत ज़्यादा ठंडा और बहुत ज़्यादा गर्म जो पानी है वो ना पिए। और सौंफ वाला अगर पानी आप बना सकते हैं तो एक गिलास पानी में आपको चार चम्मच सौंफ जो है वो उबालना है, ठंडा कर लेना है इस पानी को और आप इसी को एक बार दो बार दिन में पी सकते हैं अगर आपसे हो सकता है तो। नहीं हो सकता है तो नॉर्मल पानी जो है वो आप पी सकते हैं। इस डीआईवाई को आप ज़रूर यूज़ कीजिए अगर आपके साथ समस्या है तो, और आपके जो अनुभव है वो वो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को like कीजिए। आज का वीडियो बस इतना ही। Bye bye friends.